सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel my IGNOU solution में। एंड मैं प्रेरणा सिंह आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी BHIC 103 Bharat का इतिहास के फ्री Solved Assignment basic किस तक के लिए। और अगर और जिन स्टूडेंट्स ने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है, ये असाइनमेंट केवल उन स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आपको इन असाइनमेंट का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए, कांटेक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। एंड अदरवाइज जब मैं आपको Solved Assignment दिखाऊं तो आप वीडियो को पॉज करके आप उन असाइनमेंट को नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो आने वाली वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं अपने फ्री Solved Assignment. तो ये देखिए स्टूडेंट्स, BHIC 103 Bharat का इतिहास। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, आपकी जो असाइनमेंट है वो आपके कुल 100 अंक के हैं। 100 अंक में से आपको आपके असाइनमेंट में अंक दिए जाते हैं। तो यहाँ पे एक नोट लिखा है, पहले वो डिस्कस कर लेते हैं कैसे हमारा जो असाइनमेंट है वो किस मेथड से बनाया गया है। तो ये देखिए, ये सत्रीय कार्य तीन भागों में विभाजित है, यानी कि आपके जो असाइनमेंट है वो तीन भागों में विभाजित हो रखे हैं। आपको तीनों ही भागों के सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं, यानी कि जो तीन भागों में जो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे सभी प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, कोई सा भी प्रश्न आप नहीं छोड़ सकते, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, अब मैं एक एक करके आपको वो जो तीन भाग हैं वो एक एक करके मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये आपका पहला भाग है सत्रीय कार्य एक, निम्नलिखित वर्णनात्मक श्रेणी प्रश्नों के उत्तर लगभग 500 शब्दों में दीजिए। प्रत्येक प्रश्न 20 अंकों का है, यानी कि आपको सत्रीय कार्य एक में केवल दो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे और उन दोनों प्रश्नों के उत्तर आपको 500 शब्दों में देने हैं और प्रत्येक प्रश्न आपके 20 अंक का है। अगर बात करें सत्रीय कार्य दो की, तो यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित मध्यम श्रेणी प्रश्न के उत्तर लगभग 250 शब्दों में दीजिए। प्रत्येक प्रश्न 10 अंकों का है, यानी कि आपको सत्रीय कार्य दो में केवल तीन प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे और उन तीनों प्रश्नों के उत्तर आपको 250 शब्दों में देने हैं और प्रत्येक प्रश्न आपके 10 अंक का है। फिर आते हैं सत्रीय कार्य तीसरे पर। ये देखिए, ये आपका लास्ट भाग है। निम्नलिखित लघु श्रेणी प्रश्न के उत्तर लगभग 100 शब्दों में दीजिए। प्रत्येक प्रश्न 6 अंक का है, यानी कि आपको सत्रीय कार्य तीन में आपको केवल 5 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे और उन पांचों प्रश्नों के उत्तर आपको 100 शब्दों में देने हैं और प्रत्येक प्रश्न आपके 6 अंक का है। सो स्टूडेंट्स, ये देखिए, आपने अपने असाइनमेंट के तीन भाग देखे, जैसे कि बोला गया था कि आपकी जो असाइनमेंट है वो तीन भागों में विभाजित है। कोई सा भी प्रश्न आप नहीं छोड़ सकते, सभी प्रश्नों के उत्तर आपको देना अनिवार्य है। सो स्टूडेंट्स, अब हम इन प्रश्नों के उत्तर देख लेते हैं। सो स्टूडेंट, फर्स्टली मैं आपके साथ सत्रीय कार्य एक के जो प्रश्नोत्तर है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी।
200 BCI सी BCI से 300 CE तक की अवधि में व्यापार और शहरीकरण की मुख्य विशेषताओं पर चर्चा करें। दूसरा प्रश्न है आपका, गुप्त काल और उत्तर गुप्त काल में अर्थव्यवस्था और समाज में हुए परिवर्तनों पर चर्चा करें। अगर आप चाहें स्टूडेंट्स तो आप इन प्रश्नों के उत्तर आप वीडियो को पॉज करके आप लिख भी सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमने जो उत्तर है वो यहाँ पे एक्सप्लेन करा है। जो आपके प्रश्न में बोला गया है उसी से रिलेटेड आपका यहाँ पे जो उत्तर है वो लिखा है। तीसरा प्रश्न है आपका, 200 BCE से 300 CE की अवधि में कुषाण साम्राज्य की विजय और विस्तार का वर्णन करें। क्या उनके साम्राज्य को मध्य एशियाई साम्राज्य कहा जा सकता है? नियोजित ठहराइए। प्रश्न चौथा है आपका, 300 BCE से 800 CE के बीच की अवधि में महिलाओं की स्थिति पर चर्चा करें। ये देखिए आपका पांचवा प्रश्न है, 200 BCE से 750 CE तक की अवधि में वास्तुकला में उपलब्धियों पर चर्चा करें।
छठा प्रश्न है आपका पाली और प्रकृत। शिल्प और शिल्पकार सातवां प्रश्न है आपका। आठवां प्रश्न है तांत्रिक धर्म। प्रश्न नौवां है हर्ष और कनौज का उदय। सो स्टूडेंट्स, ये आपका अंतिम प्रश्न है, प्रश्न दस, आर्यभट्ट। सो स्टूडेंट्स, यहीं पे आपके जो असाइनमेंट है वो आपकी कंप्लीट होते हैं और अगर आपको इन असाइनमेंट को नोट डाउन करना है तो आप वीडियो को पॉज करके आप इजीली इन असाइनमेंट को नोट डाउन कर सकते हैं। एंड अगर आपको अदरवाइज इन असाइनमेंट का पीडीएफ चाहिए या फिर आपको किसी अदर सब्जेक्ट के असाइनमेंट का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। ओके, एंड जैसे कि आपको नोट में बताया गया है कि सभी प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, तो उन्हीं उन्हीं को देख के, यानी कि आपको नोट को देख के ही आपको अपने असाइनमेंट को बनाना है और सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, कोई सभी प्रश्न आप ना छोड़ें। भारत का इतिहास के फ्री सॉल्व असाइनमेंट है बीस से इक्कीस तक के लिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like, share and comment करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।